अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. I hope आप सब ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज हम बनाएंगे आलू और drumstick की ग्रेवी वाली सब्जी रेसिपी। तो जाने के लिए देखिए वीडियो को एंड तक। तो यहाँ पर मैंने पैन लिया है, सबसे पहले डाल देंगे ऑयल, इसके बाद हम एक चम्मच डाल देंगे और ज़ीरा, इसे अच्छे से फ्राई होने के लिए छोड़ देंगे। इसके बाद जो है हम एक टमाटो को इस तरह से प्यूरी बना के डाल देंगे। यहाँ पर हम अनियन को यूज़ नहीं करेंगे, बगैर अनियन का ही हम सब्ज़ी बनाएंगे और बहुत मज़ेदार बन के तैयार होती है। तो यहाँ पर देख सकते हो टमाटर का जो प्यूरी अच्छे से भुन चुकी है। तो यहाँ पर एक चम्मच में जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाल के इन्हें भी भून लूँगी। कुछ ड्राई मसाले ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून चाट मसाला, हाफ टी स्पून धनिया ज़ीरा एंड हल्दी, स्वाद अनुसार नमक और एक चम्मच यहाँ पर मैंने कश्मीर लाल मिर्च का पाउडर लिया है ताकि जो कलर है हमारी सब्जियों में अच्छे से आ सके। ठीक है, इस तरह से हम सारे सूखे मसाले डालकर अच्छे से मिक्स करते हुए भून लेंगे। इसके बाद जो है drumstick मैंने इस तरह से कट करके ले लिए मीडियम साइज़ में। तो ये बहुत ही अच्छी फ्लेवर देते देता है आलू की सब्ज़ी में। और अभी हम डाल देंगे drumstick को, इन्हें भी अच्छे से थोड़ा सा मसालों के साथ में भून लेंगे। ये काफ़ी अच्छी फ्लेवर देता है। जब भी हम इसमें आलू को डाल देंगे ना तो सारी इनकी जो फ्लेवर है आलू में इन्हेंस होके ज़बरदस्त आलू ग्रेवी की सब्ज़ी बनके तैयार हो जाती है। तो इस तरह से मैं यहाँ पर पाँच मिनट के लिए ढक्कन लगा के रख दिया था। तो यहाँ पर देख सकते हो पानी डाल दूँगी एक गिलास। यहाँ पर मसाले अच्छे से भुन चुकी है। तो यहाँ पर एक गिलास पानी डाल के और आलू को मैंने सेपरेटली बॉईल कर लिया था। तो ये कुछ आलू है इनमें डाल देंगे, लेकिन इसमें से कुछ चार पीस निकाल के हम अलग से रख देंगे। तो चलिए आपको मैं दिखाती हूँ इसे मैं क्या करने वाली हूँ। यहाँ पर मैंने चार पीसेस को अलग से रख दिया था। इस तरह से मैं हाथ से उसको क्रश करके डाल दूँगी ताकि जो हमारी ग्रेवी है थोड़ी सी गाढ़ी हो जाए और अच्छी फ्लेवर की फ्लेवर भी आ जाए इसके अंदर, है ना। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से मैं क्रश करके डाल दूँगी और ये कुछ अलग ही टाइप का एक सब्ज़ी बनके तैयार तैयार हो जाती है। ये ज़्यादा करके ना राइस में बहुत ही अच्छी लगती है। आप जब बनाओ तो राइस की कॉम्बो बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसके बाद हम इसमें डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद जो हम ढक्कन लगा के रख देंगे इन्हें सात से आठ मिनट के लिए। तो यहाँ पर मैंने ढक्कन को लगा दिया। तो यहाँ पर देखिए सात से आठ मिनट हो चुकी है। जो हमारी ग्रेवी वाली सब्ज़ी है बन के एकदम तैयार हो चुका है। देख सकते हो इतनी मज़ेदार लग रही है रेसिपी। आप ज़रूर इसे अपने घरों में ट्राई कर लेना, लेकिन इसके साथ में आप राइस ही राइस के साथ में इसका जो कॉम्बो है बहुत ही मैच करता है। तो आप ज़रूर जब ये सब्ज़ी बनाएंगे तो राइस के साथ में आप खा के देख लेना, बहुत ही यम और बहुत ही अच्छी बन के तैयार हो जाती है। तो चलिए फ्रेंड्स, ये रेसिपी तो बन के तैयार है। I hope आप लोगों को ये रेसिपी अच्छा लगा हो। अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कर देना। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मैं आपको मिलती हूँ एक नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care, bye bye and thanks for watching my video. Bye bye.